एक चालिस लोगों के जान को बचाने बाला वकिल हसन के घर में बोल्टूजर चल जाते हैं उसके घर को तबाव बर्बात कर दिया जाता है, मिक्टी में मिला दिया जाता है डी डी एक लोग एक बार भी ये नहीं सुचा एक बार भी ये इंफोर्मेशन नहीं लिया कि ये घर किसका है वकिल हसन कौन है जिसने एक चालिस लोगों के जान बचाया था उत्तरकासी में यानि टेनल में जो फसा हुआ था सुरंग में जो फसा हुआ था एक चालिस लोग को वही बचा नहीं पाया था बड़े बड़े मसीन लगाया गया था पूरे देश के इंजजिनियर वहां पर गया था वीदेश से इंजएन रहा था फिर वीवह 400 लोगों को हिफाज़त से निकला नहीं पा रहे थे तभी वकील हसन का टीम आते हैं और एक 40 लोगों को टेनल से बचा करके बाहर निकालते हैं और आज वही वकील हसन के घर में वोल्टुजर चल जाते हैं अब हम कहां जाएंगे क्या सरकार हमें बताईगी कि हम कहां जाएंगे सुलिये नव वकिल हसन के बीबी के दर्द को सुनिये ज़रा मेरे हजबेंट तो हीरो थे उत्तरकाशी के एक 40 मज़़ूर के जान बचाए थी उन्होंने कि अखर आज आपने समझो के ना कभी भी आपने समझ पाओं कि उसका दर्द भरिये काहीं कि मोची जी कहते हैं आज चोड़के सब का साथ सब कविकास हमारा विकास कहां है किसे क्या करें हम छोगा करण दो ऊटजाय तो एक तोटा फुटा घर को कि यह बाद नीदिय वाले आ चुकय तुम्हें पता है अभी लु महीने पहले मेरा आजबन क्या कहा व किल architect के देप सबका साथ सबका विकास तो वकिल हसन का वीबी भी कहा कि आज विकास हो गया यानि इस तरह का वकिल हसन का विकास हुआ ना घर को तबाव बरबात कर दिया गया यही तो विकास है इसे के साथ साथ दोस्तों इस बात को भी गवर करिएगा आज पास का जितना भी मकान है यानि वकिल हसन के घर के पास वाली जितना भी मकान है उसे तबाव बरबात नहीं किया गया बोल्टूजर से यानि उसे जीसे भी से नहीं गिराया गया है सिरिफ वकिल हसन के घर कोई ही क्यों गिराया गया है डीडिये क्या उस पर अपना हक नहीं रखते हैं वकिल हसं गर्द में अपना हक रखाता तो यह वीडियो तो बहुत ही छोटा रहा लेकिन देश वीडियो जो आएगा देरोजगारी के बारे में आएगा तो वीडियो को आप ज़रूर दखेगा जो मेरा नेश वीडियो आएगा क्योंकि आपका हाग का जो आवाज है ना इसक तो सच आवाज को आगे पुचाएंगे उसका काम तो एक रहेगा है ना क्या आगे पुचाना और आप तो जानते हैं हे तो नियोज अभी बहुत ही नीचे है और आप लोग अगर इसे आगे नहीं पुचाईएगा तो नुक्सान किसको है आप सबीर को तो इसलिए जाए यू